Hello everyone, welcome to Kalyug Pathshala. तो आज है हमारी CTETSST की हिस्ट्री की थर्ड क्लास। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। तो हमारा आज का चैप्टर है आरंभिक नगर। तो यहाँ पर हम जानने वाले हैं कि कौन-कौन से आरंभिक नगर थे उनके बारे में। तो चलिए देख लेते हैं। तो हड़प्पा की कहानी के बारे में हम जानेंगे। इस चैप्टर में हम जानने वाले हैं हड़प्पा सभ्यता के बारे में, या फिर हड़प्पा सभ्यता के जो स्थल थे उनके बारे में हम जानेंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसके बारे में। तो अक्सर आपने देखा होगा कि पुरानी इमारतें जो होती हैं वो अपनी कहानी बताती हैं। हर इमारत का कुछ अपनी कहानी होती है। तो लगभग यहाँ पर बात हो रही है 150 साल पहले की। तो 150 साल पहले जब पंजाब में पहली बार क्या हो रहा था, रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी। पहली बार रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी। तो इस काम में जो जुटे हुए इंजीनियर थे उनको अचानक क्या मिलता है, हड़प्पा पुरा स्थल मिलता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा था, 150 साल पहले बात हो रही है यहाँ पर। तो जब पंजाब में क्या हो रही थी, पहली बार रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, तो यहाँ पर जो इंजीनियर थे उनको अचानक से क्या मिलता है, एक हड़प्पा पुरा स्थल मिलता है, जो कहाँ पर है, आधुनिक पाकिस्तान में है। जो अगर हम बात करें है कहाँ पर हड़प्पा, तो ये आधुनिक पाकिस्तान में है। उन्होंने सोचा कि यह एक ऐसा खंडर है जहाँ से अच्छी ईंटें मिलेंगी। यह सोचकर वे हड़प्पा के खंडरों से हजारों ईंटें उखाड़ ले गए, जिससे उन्होंने रेलवे लाइन बिछाई। इससे कई इमारतें पूरी तरह नष्ट हो गई। तो यहाँ पर बात हो रही है एक, एक सौ पचास साल पहले की, जब पंजाब में एक रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी तो अचानक से इंजीनियरों को क्या मिलता है, एक हड़प्पा पूरा स्थल मिलता है। तो यहाँ पर जो ये हड़प्पा है ये है कहाँ पर, तो आधुनिक पाकिस्तान में, आपको याद रखना है। और ये एक ऐसा खंडर है जहाँ से अच्छी ईंटें मिलेंगी। ये सोचकर उन्होंने क्या किया, हज़ारों ईंटें उखाड़ ले गए वो इंजीनियर, जिससे उन्होंने क्या किया, रेलवे लाइन बिछाई। इससे कई इमारतें जो थीं उस टाइम की वो पूरी तरह से नष्ट हो गई। ठीक है, उसके बाद लगभग 80 साल पहले, अब बात हो रही है यहाँ पर 80 साल पहले की। यहाँ पर पहले पुरातत्वविदों ने इस स्थल को ढूंढा। तो पुरातत्वविद जो थे इन्होंने इस स्थल को ढूंढा, यानी हड़प्पा जो पुरा स्थल था इसको पुरातत्वविदों ने कब ढूंढा, 80 साल पहले। तो तब पता चला कि ये खंडर उपमहाद्वीप के सबसे पुराने शहरों में से एक है। तो ये जो खंडर इन्हें मिला, तब ये पता चलता है, जब पुरातत्वविद इसे ढूंढते हैं तो उन्हें पता चलता है कि ये खंडर उपमहाद्वीप का जो सबसे पुराना शहर है उनमें से एक है। क्योंकि इस नगर की खोज सबसे पहले हुई थी, तो आपने देखा कि हड़प्पा जो नगर है उसकी खोज सबसे पहले हुई थी, इसीलिए बाद में मिलने वाले इस तरह के सभी पुरा स्थलों में जो इमारतें और चीज़ें मिली उन्हें हड़प्पा सभ्यता की इमारतें कहा गया। तो यहाँ पर जो सबसे पहला खोजा गया नगर था वो हड़प्पा था। तो इसी के आधार पर इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता पड़ता है। और इसी की अगर हम बात करें तो यहाँ इसी पुरा स्थल से जो हमें इमारतें मिली और जो चीज़ें मिली उन्हीं के आधार पर हड़प्पा सभ्यता की ये इमारतें कहलाईं। इन शहरों का जो निर्माण है लगभग 4700 साल पहले हुआ था। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये जो शहर थे हड़प्पा सभ्यता के, इन सभी का निर्माण जो है वो लगभग 4700 साल पहले हुआ था। चलिए आगे देखेंगे।
अगर इन नगरों की विशेषता क्या थी, ऐसा क्या था इन नगरों में, तो इन नगरों की विशेषता थी कि दो या उससे ज़्यादा हिस्सों में ये विभाजित थे। तो आपको इन नगरों की विशेषता याद रखनी है कि यहाँ पर कई ऐसे नगर थे जो दो भागों में विभाजित थे, कुछ एक भाग में भी विभाजित थे और कुछ जो थे वो तीन भागों में विभाजित थे। तो यहाँ पर अभी हम बात करने वाले हैं ऐसे नगर की जो दो भागों में विभाजित थे। तो इन नगरों में आपने देखा कि इनमें से कई जो थे वो दो या उससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किए गए थे। ठीक है, प्रायः पश्चिमी भाग क्या होता था इन नगरों का, छोटा होता था लेकिन ऊंचाई पर बना था। तो यहाँ पर जो नगर है वो दो भाग में विभाजित है। एक होता है पश्चिमी भाग इन नगरों का, ठीक है, एक पश्चिमी भाग होता है जो होता है छोटा, लेकिन ये जो पश्चिमी भाग है छोटा तो होता है, वहाँ साथ ही साथ क्या होता है, ये ऊंचाई पर बना होता है। दूसरा भाग है पूर्वी हिस्सा, यानी इन नगरों का जो पूर्वी हिस्सा होता था वो क्या होता था, ये निचले इलाके में होता था। ठीक है, ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्वविदों ने क्या कहा, नगर दुर्ग कहा। जो पश्चिमी भाग है और जो ऊंचाई पर है उस भाग को क्या कहा गया, नगर दुर्ग कहा। लेकिन निचले हिस्से को क्या कहा गया, जो निचला हिस्सा या पूर्वी हिस्सा था उसको क्या गया, क्या कहा गया, निचला नगर कहा गया। और दोनों हिस्सों की जो चार दीवारी थी वो पक्की ईंटों की बनी बनाई जाती थी। इसकी ईंटें इतनी अच्छी होती, अच्छी पक्की थी कि हजारों साल बाद आज तक इनकी दीवारें खड़ी रहीं। दीवारें बनाने के लिए ईंटों की चिनाई इस तरह करते थे कि जिससे कि दीवारें बहुत खूब मजबूत रहें। तो चलिए इस चीज़ को अच्छे से समझ लेंगे। यहाँ से आपके क्वेश्चन बनने के चांसेस पूरे रहते हैं। तो चलिए यहाँ से देखते हैं, अच्छे से इस चीज़ को समझ लेते हैं। तो हम सबसे पहले बात करने वाले हैं इन नगरों की। तो हम यहाँ पर बात करने वाले हैं इन नगरों की जो विशेषता थी, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम देख रहे हैं नगरों की विशेषता के बारे में। तो देखेंगे इनको, नगरों की विशेषता। तो अभी मैंने आपको बताया कि ये नगर क्या होते थे, दो या उससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित थे। तो अभी हम बात करने वाले हैं ऐसे नगर की जो दो हिस्सों में विभाजित था, ठीक है। तो दो भाग में विभाजित की बात करने वाले हैं, दो भाग में जो नगर विभाजित है उनकी, दो भाग में विभाजित। तो इसमें आपने देखा एक था पश्चिमी टीला और एक था पूर्वी टीला। चलिए तो यहाँ बात करेंगे अब हम दोनों की। एक था पश्चिमी हिस्सा जिसे पश्चिमी टीला भी कहा जाता है, ठीक है, तो ये याद रखेंगे आप, पश्चिमी टीला। दूसरा है पूर्वी टीला, पूर्वी टीला, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें पश्चिमी टीले की, तो पश्चिमी जो टीला होता था वो कैसा होता था, छोटा होता था, ठीक है, कैसा होता था, छोटा होता था। साथ ही साथ ये क्या होता था, ऊंचाई पर बना होता था, छोटा होता था और ऊंचाई पर बना होता था। और पश्चिमी टीले को ही जो पुरातत्वविद हैं, यानी ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्वविदों ने क्या कहा, नगर दुर्ग का। तो पश्चिमी टीले को हम नगर दुर्ग कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि नगर दुर्ग किसे कहते हैं, जो पश्चिमी टीला होता है और जो ऊंचाई पर होता है उसे नगर दुर्ग कहा जाता है। अगर हम बात करें जो निचला टीला है या पूर्वी टीला है उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है निचला नगर, ठीक है, निचला नगर कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
और इन जो दोनों टीलों की जो दीवारें होती हैं वो पक्की ईंटों की बनाई जाती हैं, ठीक है। अगर हम लेंगे, मान लीजिए ये है पश्चिमी टीला, ठीक है, ये है कौन सा, पश्चिमी टीला, ये छोटा भी है, ठीक है, पश्चिमी टीला ये ये छोटा है और ऊंचाई पर बना हुआ है। और दूसरा जो है पूर्वी टीला, ये क्या है, ये बड़ा है, बड़ा है और ये निचले इलाके में बनाया गया है, ठीक है। तो ये कौन सा है, पूर्वी टीला है। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं इसे कि पश्चिमी टीला ऊंचाई पर बनाया गया, साथ ही साथ क्या है, छोटा है, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं हम, दुर्ग टीला कहते हैं या फिर नगर दुर्ग कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं इसको, नगर दुर्ग कहते हैं। और जो पूर्वी टीला उसे क्या कहा जाता है, निचला नगर कहा जाता है, क्योंकि ये नीचे साइड है, ठीक, निचला नगर कहा जाता है। तो ये चीज़ें आप याद रखेंगे यहाँ से जो क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो पूर्वी टीला कैसा होता है, बड़ा होता है और ये ये कहाँ पर होता है, निचले इलाके में होता है, ठीक है, निचले इलाके में होता है। तो यहाँ से जितने क्वेश्चन बन सकते थे वो मैंने आपको बता दिए। चलिए अब देखें, I hope आपको ये सारा अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए अब आगे देखेंगे इसके बारे में। इसकी इतनी पक्की, मतलब इसकी जो ईंटें थी वो इतनी पक, अच्छी और पक्की थी कि हज़ारों सालों बाद आज तक इनकी दीवारें खड़ी हुई हैं। और दीवार बनाने के लिए जो ईंटों की चिनाई की जाती इस तरह करते थे कि जिससे कि दीवारें मजबूत रहें। चलिए आगे देख, तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो कुछ नगरों की जो नगर दुर्ग में कुछ खास इमारतें बनाई गई हैं, यानी नगर दुर्ग जो था, यानी जो हमारा पश्चिमी टीला है, उचला टीला है, उससे नगर दुर्ग कहते थे। इसमें कुछ खास इमारतें बनाई गई थी। अगर हम बात करें तो कौन कौन सी खास इमारतें हैं, जैसे मोहनजोदड़ो जो है इसमें खास तालाब बनाया गया था, ये नगर दुर्ग में बनाया गया, यानी पश्चिमी टीले में बनाया गया, जिसे पुरातत्वविदों ने महान स्नानागार कहा है। तो ये चीज़ आपको या-, याद रखनी है कि जो महान स्नानागार है वो कहाँ से मिला है, तो ये मिला है मोहनजोदड़ो से। इस तालाब को बनाने में ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया। ये भी चीज़ आपको याद रखनी है कि इस तालाब को बनाने में किसका इस्तेमाल किया गया, ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया। और इसमें पानी का रिसाव ना हो, इसको रोकने के लिए क्या किया गया, प्लास्टर के ऊपर चारकोल की परत चढ़ाई गई है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि रिसाव ना होने के लिए किसका लेप परत चढ़ाई गई है, तो प्लास्टर के ऊपर चारकोल की परत चढ़ाई गई है, ठीक है। तो नगर दुर्ग में अगर बात करें तो यहाँ पर जो महान स्नानागार है मोहनजोदड़ो में, तो नगर दुर्ग है मोहनजोदड़ो भी, तो उसका जो नगर दुर्ग है उसमें महान स्नानागार बना है और ये ईंटों और प्लास्टर से बनाया गया है। प्लास्टर के ऊपर चारकोल की परत चढ़ाई गई है। इस सरोवर में दो तरफ से उतरने के लिए क्या है, सीढ़ियाँ बनाई गई हैं और चारों ओर कमरे बनाए गए थे। और इसमें भरने के लिए जो पानी होता है वो कुएं से निकाला जाता था, उपयोग के बाद इसे खाली कर दिया जाता था। शायद यहाँ कुछ विशिष्ट विशिष्ट नागरिक विशेष अवसरों पर स्नान किया करते होंगे, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं कालीबंगा और लोथल की। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं सारे, कालीबंगा और लोथल। जैसे अन्य नगरों से क्या मिला है, तो कालीबंगा और लोथल से हमें मिला है अग्निकुंड। क्या मिला है, अग्निकुंड। और अग्निकुंड से ये लगता है कि संभवतः यहाँ पर क्या होते थे, यज्ञ किए जाते होंगे। तो कालीबंगा और लोथल से क्या अग्निकुंड मिला है, और यहाँ पर ऐसा लगता है कि यहाँ पर यज्ञ किए जाते रहे होंगे, तभी तो अग्निकुंड मिला है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर बात करें तो हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल जैसे कुछ अन्य नगरों में क्या हुआ है, बड़े भंडार गृह मिले हैं। तो भंडार गृह कहाँ कहाँ से मिले हैं, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
भवन, नाले और सड़कें, इन नगरों के घर आमतौर पर एक या दो मंजिले हुआ करते थे। मतलब हड़प्पा सभ्यता के जो घर थे वो कैसे हुआ हुआ करते थे, एक या दो मंजिले होते थे। ठीक है, घर के आंगन के, जो घर का जो आंगन होता था उसके चारों ओर क्या होते थे, कमरे बनाए जाते थे। अधिकांश घरों में क्या होता था, एक अलग स्नान घर होता था और कुछ घरों में कुएं भी होते थे। तो यहाँ पर घर जो होते थे, आपको याद रखनी है ये सारी विशेषताएं कि हड़प्पा के जो घर हैं वो कितने मंजिले होते थे, तो एक या दो मंजिले हुआ करते थे। और घर का जो आंगन होता था उसके चारों ओर कमरे बनाए जाते थे। और जितने वहाँ घर थे ज़्यादातर घरों में क्या था, स्नान घर मिला है और कुछ घरों में कुएँ भी होते थे। कई नगरों में ढके हुए नाले मिले हैं। तो यहाँ पर कई ऐसे नगर हैं जहाँ पर हमें क्या मिला हुआ, ढके हुए नाले मिले हुए हैं और इन्हें सावधानी से एक सीधी लाइन में बनाया जाता था और हर नाली में हल्की ढलान होती थी ताकि पानी जो है वो आसानी से बह सके। अक्सर घरों की नालियों को सड़कों की नालियों से जोड़ दिया जाता था जो बाद में बड़े नालों में मिल जाती थी। यहाँ पर आप व्यवस्था देख रहे हैं कितनी अच्छी है। मतलब यहाँ पर अगर बात करें जो नाले होते थे वो कैसे होते थे, ढके हुए होते थे और एक सीधी लाइन में होते थे ताकि जो पानी है वो उस पर ढलान हल्की सी होती थी ताकि जो पानी है वो आसानी से बह जाए। और अक्सर घरों की जो नालियाँ होती थी, मतलब उस हड़प्पा सभ्यता के जो घरों की नालियाँ थी वो क्या थी, सड़कों की नालियों से जोड़ी जाती थी जो बाद में जाकर किसे एक बड़े नाले से मिल जाती थी। तो उस टाइम की आप देख रहे हैं कितना आगे थे लोग। नालों के ढके होने के कारण इनमें जगह जगह पर क्या होता था, मेन होल बनाए जाते थे। मेन होल किस लिए बनाए जाते थे, ताकि साफ सफाई का ख्याल रखा जा सके, जिसके ज़रिए इसकी देखभाल और साफ सफाई की जा सके। घर, नाले और सड़कों का निर्माण बहुत ही योजनाबद्ध तरीकों के साथ किया जाता था। ठीक है, चलिए नगरीय जीवन की अगर हम यहाँ की बात करें कि यहाँ का जो नगरीय जीवन था वो कैसा था, तो हड़प्पा के नगरों में बड़ी हलचल रहा करती होगी। यहाँ पर ऐसे लोग रहते होंगे जो नगर की खास इमारतें बनाने की योजना में जुटे रहते थे। ये संभवतः यहाँ के शासक, तो यहाँ पर ऐसा माना जाता है कि मतलब ये जो है शासक जो थे वो लोग यहाँ पर ये चीज़ों का सबका ख्याल रखा करते थे कि मतलब यहाँ की जो खास इमारतें बनाने की योजना में यही लोग जुटे रहते थे, ऐसा लगता था। तो हड़प्पा के नगरों में काफ़ी हलचल रहती होगी। यहाँ पर कुछ ऐसे लोग रहते होंगे जो नगर की खास इमारतें बनाने की योजना में जुटे रहते हैं। ये संभवतः हो सकता है कि शासक होते होंगे। यह भी संभव है कि शासक लोगों को भेजकर दूर दूर से धातु, बहुमूल्य पत्थर और अन्य पर उपयोगी चीज़ें मंगवाते थे। तो ऐसा माना जाता था कि हो सकता है कि ये जो शासक थे लोगों को दूर दूर तक भेजकर वहाँ धातु मंगाया करते थे, बहुमूल्य पत्थर जो होते हैं उनको मंगाया करते थे और जो उपयोगी वस्तुएं थी उनको मंगाया करते थे। शायद शासक लोग खूबसूरत मन को तथा सोने चांदी से बने आभूषणों जैसी कीमती चीज़ों को अपने पास रखते होंगे। अब बात करेंगे यहाँ पर लिपिक की। लिपिक क्या होता है? तो लिपिक जो होते थे इन नगरों में क्या होते थे, लिपिक होते थे जो मुहरों पर तो लिखते ही थे और शायद अन्य चीज़ों पर भी लिखते होंगे जो बच नहीं पाई। तो लिपिक ऐसे लोग होते हैं जो मुहरों पर लिखते हैं। तो और इनका ऐसा भी यहाँ पर पता चला है कि शायद ये अन्य चीज़ों पर भी लिखते होंगे जो आज मतलब बची नहीं है, जो हमें मिली नहीं है। इसके अलावा नगरों में शिल्पकार स्त्री पुरुष भी रहते थे जो अपने घरों या किसी उद्योग स्थल पर तरह तरह की चीज़ें बनाते होंगे। लोग लंबी यात्राएं भी करते थे और वहाँ से उपयोगी वस्तुएं लाते थे और साथ ही लाते थे और सुदूर देशों की किस्से कहानियाँ भी।
तो लोग जब यात्राएं करेंगे तो वहाँ से क्या लेकर आएंगे, वहाँ से उपयोगी वस्तुएं लेके आएंगे और साथ ही वहाँ की जो किस्से कहानियाँ जो भी बातें हैं वो सारी लेकर आते हैं। मिट्टी से बने कई खिलौने भी मिले हैं जिनसे बच्चे खेलते होंगे। चलिए नेक्स्ट आगे बात बात करते हैं नगर और नए शिल्प की। तो नगर और नए शिल्प की अगर बात करें तो आओ तो हड़प्पा के नगरों से प्राप्त हुई हैं कुछ ऐसी चीज़ें। ऐसे पुरातत्वविद को जो चीज़ें वहाँ मिली हैं उनमें अधिकतर क्या है, पत्थर है, शंख है, तांबे हैं, कांसे हैं, सोने और चांदी जैसे धातुओं से बनाई गई थी। तो पुरातत्वविदों को जो हड़प्पा की नगरों से जो चीज़ें मिली हैं वो क्या क्या हैं, जैसे पत्थर मिले हैं, पत्थर, शंख, तांबे, कांसे, सोने और चांदी जैसे धातुओं से बनाई गई वस्तुएं वहाँ से मिली हैं। और तांबे और कांसे के औजार, हथियार, गहने और बर्तन बनाए जाते थे ऐसा माना जाता है। और सोने और चांदी से गहने और बर्तन भी बनाए जाते थे उस टाइम पर। यहाँ मिली सबसे आकर्षक वस्तुओं में क्या है, मन के माट और फलक माने जाते हैं। चलिए, हड़प्पा सभ्यता के लोग पत्थर की मुहर बनाते थे और इन आयताकार जो मुहरें हैं उन पर सामान्यतः क्या होता था, जानवरों के चित्र मिलते थे। तो हड़प्पा के हड़प्पा सभ्यता के लोग क्या बनाते थे, पत्थर की मोहरें बनाया करते थे। किसकी, पत्थर की मोहरें बनाया करते थे। और ये क्या होती थी, इन आयताकार मोहरें होती थी, ठीक है। तो आपको याद रखना है कैसी मोहरें हुआ करती थी, आयताकार मोहरें हुआ हुआ करती थी और इन पर जानवरों के चित्र मिलते थे। हड़प्पा सभ्यता के लोग काले रंग से डिज़ाइन किए हुए खूबसूरत लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। तो यहाँ पर कई सारी चीज़ें मिली हैं। अगर बात करें तो हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो किसकी मोहर बनाते थे, पत्थर की मोहर बनाते थे। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। और वह मोहरें हुआ कैसी करती थी, तो आयताकार मोहरें हुआ करती थी और इन पर जानवरों के चित्र बने मिलते थे। हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो काले रंग के डिज़ाइन से किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। लाल मिट्टी का बर्तन होता था, उस पर काले रंग की डिज़ाइन की जाती थी, ठीक है। संभवतः सात हज़ार साल पहले, यहाँ पर बात हो रही है सात हज़ार साल पहले की, तो यहाँ पहले मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी। तो मेहरगढ़ में कपास की खेती हुआ करती थी। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कपास की खेती कहाँ पर हुई थी, तो मेहरगढ़ में, ठीक है। कब, सात हज़ार साल पहले। मोहनजोदड़ो से कपड़े के टुकड़े के अवशेष भी मिले हैं, चांदी के एक फूलदान के ढक्कन भी मिला है और कुछ अन्य तांबे की वस्तुओं से चिपके हुए मिले हुए हैं। पक्की मिट्टी और फ्रेयॉन से बनी तकलियाँ सूत कताई का संकेत देती हैं। तो यहाँ पर क्या मिले हैं, पक्की मिट्टी से और फ्रेयॉन से बनी तकलियाँ जो मिली हैं सूत कताई का संकेत देती हैं। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि मेहरगढ़ में हमें कपास की खेती के साक्ष्य मिले हैं और कब, सात हज़ार साल पहले के, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। तो इनमें से अधिकांश वस्तुओं का जो निर्माण है, इनमें से अधिकांश वस्तुओं का जो निर्माण है वो किसके द्वारा किया गया है, विशेषज्ञों ने किया है। विशेषज्ञ उसे कहते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे कि विशेषज्ञ किसे कहते हैं। विशेषज्ञ उसे कहते हैं जो किसी खास चीज़ को बनाने के लिए खास प्रशिक्षण लेता है, जैसे पत्थर तराशना, मन के चमकाना या फिर मुहरों पर पच्चीकारी करना आदि। तो आपने देखा विशेषज्ञ क्या होता है, उसे कहते हैं जो किसी खास चीज़ को बनाने के लिए प्रशिक्षण प्राप्त करता है, यानी किसी चीज़ को सीखने के लिए वो खास प्रशिक्षण ले रहा है, जैसे पत्थर को तराशने के लिए, मन के चमकाने का, या फिर मुहरों पर जो पच्चीकारी करनी होती है उसका, ठीक है। पर यहाँ पर बात करते हैं जो यहाँ पर पृष्ठ, यहाँ पर जो एक चित्र दे रखा है ये ये इसकी बात करें तो इसमें आप देख रहे हैं उसको कितने अच्छे से बनाया गया, उसकी दाढ़ी देखिए कितने अच्छे से बनाई गई है सारी। तो वही बात हो रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर जो मूर्ति का चेहरा कितने आकर्षक ढंग से बनाया गया है और इसकी जो दाढ़ी है वो कितनी अच्छी दर्शाई गई है, या किसी विशेषज्ञ मूर्तिकार का ही काम हो सकता है। ठीक है, हर व्यक्ति विशेषज्ञ नहीं हो सकता, बिल्कुल हर व्यक्ति विशेषज्ञ नहीं हो सकता। हमें यह पता नहीं है कि क्या सिर्फ उस टाइम पर सिर्फ पुरुष ही ऐसे कामों में प्रशिक्षण लेते थे या फिर महिलाएं भी करती थी ऐसा काम। शायद कुछ महिलाएं और पुरुष दोनों ही इस काम में दक्ष थे। अब बात करेंगे फ्रेयॉन्स की। फ्रेयॉन्स क्या होता है? तो फ्रेयॉन्स जो होते हैं वो पत्थर, अगर बात करी जाए यहाँ पर तो पत्थर और जो शंख होते हैं वे प्राकृतिक तौर पर पाए जाते हैं। जो यहाँ पर बात हो रही है पत्थर और शंख की, ये क्या है? ये हमें प्राकृतिक रूप में मिलते हैं। ठीक है, लेकिन जो फ्रेयॉन्स होता है इसको बनाया जाता है कृत्रिम रूप से, यानी इसको तैयार किया जाता है खुद से। बालू या स्फटिक पत्थर के चूर्ण की को गोंद में मिलाकर उनमें वस्तुएं बनाई जाती हैं। तो बालू और जो स्फटिक पत्थर होता है उसका जो चूर्ण बनाया जाता है उसको क्या करते हैं, गोंद में मिलाकर उससे वस्तुएं बनाई जाती हैं। उसके बाद उन वस्तुओं पर एक चिकनी परत चढ़ाई जाती है। फिर उन वस्तुओं पर क्या किया जाता है, एक चिकनी परत परत चढ़ा दी जाती है। और इन चिकनी परतों के रंग प्रायः कैसे होते थे, नीले या हल्की समुद्री हरे होते थे। और जो इन फ्रियॉन्स का काम क्या था, तो इन फ्रियॉन्स से मनके, चूड़ियाँ, बाले और छोटे बर्तन बनाए जाते थे। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं कच्चे माल की खोज की। ये हेडिंग इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो कच्चे माल की खोज, कच्चा माल उन पदार्थों को कहते हैं जो या तो प्राकृतिक रूप से मिलते हैं या फिर किसान या पशुपालक जो होता है उनका उत्पादन करते हैं। तो कच्चा माल आपको कच्चा माल या तो जैसे आपको प्राकृतिक रूप से मिल सकता है, कैसे प्राकृतिक रूप से मिल सकता है, या फिर इसका कोई उत्पादन कर रहा है किसान या फिर पशुपालक जो है इनका उत्पादन, जैसे लकड़ी या धातु जो है के अयस्क प्राकृतिक रूप से उपलब्ध कच्चे माल हैं। तो लकड़ी और जो धातु के जो अयस्क होते हैं वो प्राकृतिक रूप से उपलब्ध होते हैं, तो ये कच्चा माल। फिर इनसे फिर कई तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं। मिसाल के तौर पर किसानों द्वारा जो पैदा किया गया कपास है उसको कच्चा माल कहते हैं, जिससे बाद में क्या होता है, कताई बुनाई करके कपड़ा तैयार किया जाता है। तो कच्चा माल क्या होता है, जो हमें प्राकृतिक रूप से मिलता है या फिर किसान या पशुपालक उनका उत्पादन करते हैं। ठीक है, चलिए हड़प्पा में लोगों को कई जगह कई चीज़ें वहीं मिलती थीं, लेकिन तांबा, सोना, लोहा, सोना, चांदी और बहुमूल्य पत्थरों जैसे पदार्थों को वे दूर से आयात किया करते थे। मगर उस टाइम कई चीज़ें उन्हें वहाँ पर ही मिल जाती थी, मगर कई सारी चीज़ें जो थी जो बाहर से उन्हें मंगानी पड़ती थी। करते हैं उनके बारे में। तो हड़प्पा के लोग जो थे वो तांबे का जो आयात है वो कहाँ से करते थे? तो हड़प्पा के जो लोग थे वो तांबे का आयात कहाँ से करते थे? तो तांबे का आयात करते थे ये आज के राजस्थान से। किससे? राजस्थान से किया करते थे, जो आज राजस्थान है उससे मंगाते थे। तांबा ये मंगाते थे राजस्थान से, जबकि पश्चिम एशियाई और कहाँ से मंगाते थे? ये पश्चिम एशियाई देश ओमान से भी ये तांबे का आयात किया करते थे। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि तांबा कहाँ कहाँ से मंगाते थे? ये राजस्थान से मंगाते थे और पश्चिमी एशियाई ओमान देश से भी मंगाते थे। ठीक है, अब बात करें अगर कांसे की, तो कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ जो मिलाई जाने वाली धातु टिन है, यानी कांसा कैसे बनता है? तांबा और टिन को मिलाकर बनता है। और इसका जो आयात है ये कहाँ से किया करते थे? तो टिन का जो आयात है ये करते थे आधुनिक ईरान से और अफगानिस्तान से। ठीक है, अब बात करते हैं सोने की। सोना है, सोना जो उस, उसका आयात करते थे ये लोग, आधुनिक जो कर्नाटक है। और यहाँ पर अगर बात करें बहुमूल्य पत्थर की, तो बहुमूल्य पत्थर का ये आयात करते थे गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से। तो ये चीज़ें आपको याद करनी है। यहाँ पर क्लियर हो गई होंगी आपको काफ़ी चीज़ें कि तांबे का राजस्थान और पश्चिम एशियाई देश ओमान से आयात किया जाता था। कांसे का आधुनिक ईरान, कांसा बनाने के लिए जो तांबा होता है, मतलब तांबा और टिन को मिला के कांसा बनता है, तो जो टिन है उसका आयात किया जाता था आधुनिक जो ईरान है और अफगानिस्तान से। सोने का आयात किया जाता था आधुनिक कर्नाटक से। और बात करें बहुमूल्य पत्थर की, तो इसका आयात किया जाता था गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से। चलिए नेक्स्ट अगर देखेंगे हेडिंग, तो नगरों में रहने वालों के लिए भोजन की अगर बात करें, जो यहाँ पर इन नगरों में लोग रहते थे, ये लोग भोजन का बात करते हैं हम इनकी, तो भोजन लोग नगरों के अलावा गांव में भी रहते थे। कुछ लोग जो थे वो नगरों के अलावा गांव में भी रहते थे। वे अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे। ये लोग जानवर भी पालते थे और अनाज भी उगाते थे। और कुछ जो गांव लोग थे नगरों में नहीं गांव में भी रहा करते थे। किसान और चरवाहे ही शहरों में रहने वाले जो किसान और चरवाहे होते थे, ये शहर में रहने वाले शासकों, लेखकों और दस्तकारों को खाने के सामान देते थे। यानी किसान और चरवाहे शहर में रहने वाले जो शासक, लेखक और दस्तकार होते हैं, इनको खाने के सामान देते थे। पौधों के अवशेषों से पता चलता है कि हड़प्पा के जो लोग हैं वो गेहूं, जौ, दाल, मटर, धान, तिल और सरसों उगाते थे। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि ये लोग क्या क्या चीज़ें उगाते थे। जैसे गेहूं हो गया, जौ, दालें, मटर, धान, तिल और सरसों ये लोग उगाया करते थे। यहाँ पर ये ये पौधों के अवशेष भी हमें मिले हैं। ठीक है, ज़मीन की जुताई के लिए हल का प्रयोग एक नई बात थी। हड़प्पा काल के हल तो नहीं बच पाए, लेकिन प्राय क्योंकि प्राय ये प्रायः लकड़ी से बनाए जाते थे, लेकिन हल के जो आकार के खिलौने मिले हैं यहाँ से, यहाँ से हमें हल के आकार के क्या मिले हैं, खिलौने मिले हैं। और इससे पता चलता है कि वहाँ पर हल का इस्तेमाल किया जाता होगा। मगर वो हल किसके होते थे, लकड़ी से बनाए जाते थे, तो आज बच नहीं पाए। इस क्षेत्र में बारिश कम होती थी, इसलिए सिंचाई के लिए कुछ लोगों ने कुछ तरीके अपनाए होंगे। जैसे संभवतः कह सकते हैं कि पानी का संचय किया होगा और ज़रूरत पड़ने पर उससे फसलों की सिंचाई भी की होगी। चलिए, हड़प्पा के लोग जो होते थे वो गाय, भैंस, भेड़ और बकरियां पालते थे। तो ये किन जानवरों को पालते थे? गाय हो गई, भैंस हो गई, भेड़ और बकरियां, इनको पाला करते थे। और बस्तियों के आसपास जहाँ ये लोग रहते थे उसके आसपास तालाब और चारागाह होते थे। लेकिन जब सूखे महीनों में मवेशियों के झुंडों को चारा पानी की तलाश में दूर दूर तक ले जाया जाता था, तो वे बेर जैसे फलों को इकट्ठा करते थे, मछलियाँ पकड़ते थे और हिरण जैसे जानवरों का शिकार भी करते थे। ठीक है, चलिए, गुजरात में हड़प्पा कालीन नगर का सूक्ष्म निरीक्षण। अब इस हेडिंग को अच्छे से देखेंगे। यहाँ पर बात हो रही है कच्छ की। कच्छ के इलाके में खादिर बेट के किनारे धौलावीरा नगर बसा हुआ है। तो धौलावीरा नगर कहाँ पर है? कच्छ इलाके में है और खादिर बेट के किनारे है। यहाँ पर साफ पानी मिलता था, यानी इस नगर में अगर बात करें धौलावीरा में, तो यहाँ पर साफ पानी मिलता था और ज़मीन जो थी वो उपजाऊ थी। तो यहाँ से कहीं आपको पूछा जा सकता है कि धौलावीरा कहाँ पर, कच्छ इलाके में है। ठीक है, और यहाँ से साफ पानी और ज़मीन यहाँ पर उपजाऊ थी। हड़प्पा सभ्यता के कई नगर आपने देखा दो भागों में विभक्त थे। अब यहाँ पर जो धौलावीरा नगर है ये नगर जो है वो तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है। धौलावीरा नगर को कितने तीन भागों में बांटा गया है। इसके हर हिस्से के चारों ओर पत्थर की ऊंची ऊंची दीवार बनाई गई है। इसका जो धौलावीरा नगर का हर हिस्सा है, इसके चारों ओर पत्थर की ऊंची ऊंची दीवार बनाई गई है। मतलब इसके तीन भागों में बांटा गया, तीनों ही जो हैं इनकी चारों दीवारें पत्थर की ऊंची ऊंची दीवारों से बनाई गई हैं। और इस नगर में अगर अंदर जाने के लिए बड़े बड़े प्रवेश द्वार थे और इस नगर में एक खुला मैदान भी था और जो सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते थे, तो यहाँ खुला मैदान था जिसमें सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते थे। तो यहाँ पर आपको कई सारी चीज़ें याद रखनी है धौलावीरा की कि ये दो भागों में विभाजित नगर है, कहाँ पर है, कच्छ में है, ठीक है। और यहाँ ये जो नगर है ये चारों तरफ से ऊंची ऊंची दीवारों से घिरा हुआ है और इसके अंदर जाने के लिए प्रवेश द्वार है और खुला मैदान है जहाँ पर सार्वजनिक सभा आयोजित की जाती थी। यहाँ पर यहाँ मिले कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थर में खुदा पाया गया। यहाँ पर जो अवशेष मिले हैं हड़प्पा लिपि के, तो वो बड़े बड़े अक्षरों को पत्थर में खुदा दिखाया गया। इन अभिलेखों को संभवतः लकड़ी में जड़ा गया था। यह एक अनोखा अवशेष है क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लेख जो है मुहर जैसी छोटी वस्तुओं पर पाए जाते थे। गुजरात की खंबात की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की एक उपनदी के किनारे बसा लोथल नगर। अब बात करने वाले हैं लोथल नगर की। तो गुजरात की जो खंबात की खाड़ी है, यहाँ पर मिलने वाली जो साबरमती की एक उपनदी के किनारे बसा हुआ है ये लोथल नगर, ठीक है। तो ये गुजरात के खंबात की खाड़ी में स्थित क्षेत्र है, आपको ये चीज़ याद रखनी है यहाँ पर, जहाँ पर कीमती पत्थर जैसा कच्चा माल आसानी से मिल जाता था। यह पत्थरों, शंखों और धातुओं से बनाई गई चीज़ों का एक महत्वपूर्ण केंद्र था लोथल। यहाँ पर मतलब पत्थर, शंख और धातुओं से कई सारी चीज़ें बनाई बनाई जाती थी, जो इसका महत्वपूर्ण ये केंद्र माना जाता है। इस नगर में हमें क्या मिला है? एक भंडार गृह मिला है और इस भंडार गृह से हमें क्या मिली है? कई मुहरें मिली हैं और मुद्रांकन या फिर मुहरबंदी गीली मिट्टी पर दबाने से बनी उनकी छापें मिली हैं। मुहरबंदी क्या होती है? गीली मिट्टी पर दबाने से उसकी छाप बनती है, ठीक है। तो ये मिली है। अब बात करेंगे मुद्रांकन या मुहरबंदी की। तो यहाँ पर एक इमारत मिली है जो संभवतः, हाँ, लोथल की अगर बात करें तो हमें यहाँ पर ये चीज़ याद रखनी है कि यहाँ पर हमें एक इमारत मिली है जिसको ये माना जाता है कि मनके बनाने का काम होता होगा यहाँ पर, मतलब ये मनके बनाने का कारखाना रहा होगा। यहाँ पर हमें ऐसा क्यों लगा इन लोगों को? क्योंकि यहाँ से जो हमें चीज़ें मिली हैं, जैसे पत्थर के टुकड़े मिले हैं, यानी लोथल से और उस जगह से मनके बनाने का जो कारखाना समझा जाता है उस इमारत से पत्थर के कुछ टुकड़े मिले हैं, अधबने मनके मिले हैं, मनके बनाने वाले उपकरण मिले हैं और तैयार मनके भी यहाँ से मिले हैं। तो इस तरह से अंदाज़ा लगाया जाता है कि लोथल से हमें क्या मिला है, मनके बनाने का कारखाना मिला है। अब बात करेंगे मुद्रा मुहर और मुद्रांकन या मुहर बंदी की। ये सारी चीज़ें एक ही हैं। मुहरों का उपयोग सामान से भरे उन डिब्बों या थैलियों को चिन्हित करने के लिए किया जाता था जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था। तो मुहर का प्रयोग किस लिए किया जाता था? उस टाइम पे भी जो डिब्बे और थैली होते थे उनको एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था, तो उस पर मुहर लगाई जाती थी। थैले को बंद करने के बाद उनकी मुहानों पर गीली मिट्टी पोत कर उन पर मुहर लगाई जाती थी। अब थैले को जैसे बंद कर देते थे तो उसका जो मुहाना होता है जहाँ पर बंद करते हैं जहाँ से, उस पर गीली मिट्टी को पोत कर एक मुहर लगा दी जाती थी। और मुहर की छाप को क्या कहा जाता था? मुहरबंदी कहा जाता था। तो इसी छाप को क्या कहा जाता था? मुहर मुहरबंदी कहा जाता था।
अगर ये छाप टूटी हुई नहीं होती थी तो यह साबित हो जाता था कि सामान के साथ छेड़छाड़ नहीं हुई है। चलिए नेक्स्ट हेडिंग देखेंगे, सभ्यता के अंत का रहस्य। उन लगभग उनतालीस सौ साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। यहाँ पर बात हो रही है सभ्यता के अंत की। तो यहाँ पर जब उनतालीस साल, उनतालीस सौ साल पहले एक बड़ा बदलाव यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। अचानक से जो लोग होते हैं इन नगरों को छोड़कर चले जाते हैं। जब इतनी अच्छी व्यवस्था थी इन नगरों को छोड़कर गए क्यों? लेकिन मुहर और बांटों का प्रयोग जो था वो बंद हो गया था और यहाँ पर मुहर और लेखन और बांट का जो प्रयोग था वो बंद हो चुका था। दूर दूर से जो कच्चे माल का आयात किया जाता था काफ़ी कम हो गया था। मोहनजोदड़ो में सड़कों पर कचरे के ढेर बनने लगे थे। जहाँ इतनी सफाई रखी जाती थी वहाँ अचानक से क्या होने लगा, सड़कों पर कचरों के ढेर बनने लगे। जल निकास प्रणाली नष्ट हो गई और आपने देखा था कि इस हड़प्पा सभ्यता की जो जल जल निकास प्रणाली वो बहुत अच्छी थी और सड़कों पर भी झुग्गीनुमा घर बनाए जाने लगे थे। तो ऐसा तो कुछ था नहीं, मगर अब क्या होने लगा, यहाँ पर झुग्गीनुमा घर बनाए जाने लगे थे। यह सब क्यों हुआ कुछ पता नहीं है। कुछ विद्वानों का कहना है कि नदियाँ उस टाइम सूख गई होंगी, ये कारण हो सकता है कि नदियाँ सूख गई थीं। अन्य का कहना है कि जंगलों का विनाश हो गया था, इसका कारण यह हो सकता है कि ईंटें पकाने के लिए ईंधन की ज़रूरत पड़ती थी। और इसके अलावा मवेशियों के बड़े बड़े झुंडों से चारागाह और घास वाले मैदान समाप्त हो गए होंगे। तो मवेशियों के बड़े बड़े झुंड हो गए जिससे चारागाह और घास के मैदान समाप्त हो गए होंगे। कुछ इलाकों में क्या हो सकता है, बाढ़ आ गई होगी। लेकिन इन कारणों से यह स्पष्ट नहीं होता कि सभी नगरों का अंत कैसे हो गया, क्योंकि बाढ़ और नदियों के सूखने का असर कुछ ही इलाकों में हुआ होगा। ऐसा लगता है कि शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया होगा। जो भी हुआ वो परिवर्तन का असर बिल्कुल साफ दिखाई देता है। आधुनिक पाकिस्तान, यहाँ पर अगर बात करें तो आधुनिक पाकिस्तान के सिंध और पंजाब की जो बस्तियाँ थीं वो उजड़ गई थीं। कई लोग पूर्व और दक्षिण के इलाकों में बस्तियों में जाकर बस गए थे। इसके लगभग चौदह सौ साल पहले नए नगरों का विकास हुआ, नए नगरों का विकास हुआ। चैप्टर फोर था हिस्ट्री का। I hope आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।